नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra चैनल पर। एक अगस्त गणेश चतुर्थी बना दुर्लभ महासंयोग। सावन तीसरा सोमवार, शिवलिंग पर चढ़ाएँ यह एक चीज, 24 घंटे में देखें चमत्कार। सावन माह के महीने के पूरे महीने का ही बड़ा महत्व है, लेकिन जब सोमवार के दिन आ जाए तो सोने पे सुहागा। इस दिन शिव जी की पूजा करना बहुत ही फलदायी माना जाता है। मान्यता है कि सोमवार का व्रत रखने से भक्त की सभी इच्छाएँ हाथों हाथ पूर्ण कर देते हैं भोलेनाथ। और शिव जी की पूजा में कुछ खास वस्तुएँ हैं जो उन्हें जरूर अर्पित किए जाते हैं। तो इस बार श्रावण माह में कुल चार सोमवार हैं और ये जो एक अगस्त को सोमवार पड़ने जा रहा है, ये इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। इसलिए इस बार का यह सोमवार और भी खास है, क्योंकि इस दिन गणेश चतुर्थी भी रहेगी, यानी कि शिव जी के पुत्र गणेश जी का दिन रहेगा। चूँकि गणेश चतुर्थी भगवान गणेश जी को समर्पित है और सोमवार के दिन पड़ रही है, तो और भी ज़्यादा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं और भी कई सारे शुभ योग बन रहे हैं, सर्वार्थ सिद्ध योग का भी निर्माण हो रहा है। तो इस दिन भगवान शिव की विशेष पूजा के साथ साथ अपने घर में भी आप कर सकते हैं या फिर मंदिर में भी जाकर आप कर सकते हैं। सोमवार के दिन भगवान शिव को प्रसन्न करना श्रेष्ठकारी माना जाता है। समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला यह सोमवार का व्रत भी आप कर सकते हैं। शिवलिंग का खासकर इस दिन पूजन जरूर करें। शिव जी के साथ माता पार्वती की भी असीम कृपा प्राप्त होगी। दोस्तों, सावन का महीना भगवान शिव को समर्पित होता है। इस माह का हर दिन भगवान भोलेनाथ के पूजन के लिए बहुत ही श्रेष्ठकर माना जाता है। लेकिन सावन मास में जब सोमवार की बात आ जाए तो विशेषकर सोमवार का सोमवार की बात ही कुछ अलग है, क्योंकि सोमवार के दिन महादेव बहुत जल्द प्रसन्न हो जाते हैं। मान्यताओं के अनुसार सावन के सोमवार में भगवान शिव की पूजा करने से जीवन के सभी मनोकामनाएँ हाथों हाथ पूर्ण हो जाती है। सावन सोमवार के दिन भोलेनाथ की कृपा प्राप्त करने के व्रत भी रखा जाता है और शिवलिंग पर कुछ विशेष वस्तुएँ अर्पित की जाती है। मान्यताओं के अनुसार सावन माह के सोमवार के दिन व्रत करने से जीवन में आने वाली सभी दिक्कतें भोलेनाथ की कृपा से दूर हो जाते हैं। भोलेनाथ अपने भक्तों को सुख समृद्धि प्रदान करते हैं और मनचाहा प्रदान देते हैं। इस दिन कन्याएँ सोमवार का व्रत रखती हैं और जो सुहागिन महिलाएँ हैं वो भी अपने पति के चिरंजीवी के लिए, सौभाग्य के लिए, अपने पति की आयु के लिए इस दिन व्रत रखती हैं और भगवान शिव के शिवलिंग की पूजन करते हैं। तो भगवान शिव शंकर और माता पार्वती और गणेश जी की पूजा जरूर करें सोमवार के दिन। सबसे पहले तो आप क्या करें कि अपने घर पर भी आप कर सकते हैं। अगर आप के आसपास मंदिर नहीं है, शिव मंदिर नहीं है, शिवलिंग नहीं है, तो आप अपने घर पर भी करें। आप चाहें तो शिवलिंग की प्रतिमा भी बना सकते हैं या फिर किसी पात्र में आप रख लीजिए बनाकर। सोमवार के दिन व्रत की जो पूरी विधि है उसे जान ले, कैसे पूजा करेंगे, तमाम बातें हम आपको बताएँगे। सूर्योदय से पहले आप उठ जाइए सोमवार के दिन और स्नान वगैरह करके ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें। साथ ही तीसरे पहर तक पूजा की जाती है सोमवार के दिन। अब ऐसा नहीं कि सुबह ही होगा, सुबह से लेकर शाम तक तीसरे पहर यानी कि प्रदोष काल तक होगा। उस समय तक वैसे प्रदोष काल की पूजा सबसे ज़्यादा उत्तम मानी जाती है। शिव जी की पूजा में सबसे पहले शिव जी को एक लोटा जल से अभिषेक कीजिए शिवलिंग पर और फिर आप एक लोटा जल चढ़ा के उसमें बेलपत्र डाल लें, बेलपत्र अलग से रख लें, थोड़े से चावल, थोड़े से मिश्री और फिर आप शहद, ये थोड़े से उसमें दूध, कच्चा दूध डाल के फिर आप जल अर्पित कर दें और बेलपत्र चढ़ा दें, साथ ही समी के पत्र चढ़ा दें, चावल चढ़ा दें और जो लोटा में रह गया है वो भी चढ़ा दें, शहद चढ़ा दें। तो इस तरह से आप यानी कर सकते हैं। पंचा अमृत का यानी भोग भी लगाएं। व्रत का संकल्प लेकर घर में भी आप ये कर सकते हैं। पूजन सामग्री जो आपकी चीज़ें हैं वो उन्हें आप अर्पित करें। दूध, दही, जल, अक्षत, मिश्री सब कुछ यानी कि पंचामृत, मौली, वस्त्र, जनेऊ, चावल सब कुछ अर्पित करें शिवलिंग पर। रोली, चावल, पुष्प, सफ़ेद पुष्प, भांग, धतूरा, कमल गट्टे प्रसाद के रूप में पान की सुपारी, लौंग, इलायची, अगर ये चीज़ें अर्पित करते हैं शिवलिंग पर तो भोलेनाथ अतिशीघ्र प्रसन्न होते हैं और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण कर देते हैं। सोमवार के दिन शिवलिंग की विशेष रूप से पूजा की जाती है और अगर अपनी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करना चाहते हैं तो सोमवार के दिन शिवलिंग पर आप निश्चित तौर पे अगर आप भांग धतूरा अर्पित करते हैं तो नौकरी, बिजनेस, व्यापार और धन की तरक्की होती है। 24 घंटे में चमत्कार के लिए एक लोटा जल, थोड़ी सी मिश्री, चावल अर्पित करके और कच्चा दूध अर्पित कर दे शिवलिंग पर, फिर आप बेलपत्र अर्पित करें तो जो भी मनोकामना बोलेंगे 24 घंटे 24 घंटे के अंदर महादेव पूरी करेंगे। यानी कि आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और 24 घंटे के अंदर ही महादेव आपकी पूर्ण कर देंगे इच्छाएं। शिवलिंग पर अगर आप बेलपत्र 108 चढ़ाते हैं तो संतान वैवाहिक जीवन में सुखमय जीवन जीने का मौका मिलता है, जीवन में कभी भी कष्ट नहीं होते और महादेव अगर कोई कष्ट भी है तो हर लेते हैं। तो इस तरह से महादेव की पूजा अर्चना जरूर सोमवार के दिन करें। सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ को प्रसन्न करने के लिए शिवलिंग की पूजा करना श्रेष्ठकर माना गया है। दक्षिण दक्षिणा में भी कुछ न कुछ जरूर आप रखिएगा, एक रुपये का, पाँच रुपये का, दस रुपये का सिक्का। शिव जी की पूजा बिना दक्षिणा के पूरी नहीं होती और इतना सब कुछ नहीं कर पाते तो कम से कम एक लोटा जल में बेलपत्र डाल दें और फिर शिव जी की पूजा करें। शिव जी की पूजा में आप कपूर जलाकर ही आरती कीजिएगा और फिर व्रत कथा सुने और शिव जी के मंत्रों का जाप करें। जो व्रत रख रहे हैं वो एक ही बार भोजन करेंगे और रात के समय वो रुई के गद्दे पर नहीं सोएंगे। कोई भी व्रत करते हैं रुई के गद्दे पर नहीं सोना चाहिए। शिव जी के ग्यारह अवतार हैं, कपाली, पिंगल जैसे कई नाम हैं, लेकिन आज हम जानते हैं कि सावन का सोमवार का व्रत जब आप कीजिएगा तो क्या खाइएगा। देखिए, बहुत सारे लोग नमकीन चीज़ें खाते हैं, लेकिन अगर नमकीन खाते भी हैं तो रात में खाइएगा, सेंधा नमक का प्रयोग कीजिएगा। और दूसरा, अगर आप व्रत करते हैं तो आप जैसे कि आप इस दिन फल खाइएगा और आप कद्दू खा सकते हैं, हरी सब्जियां ले सकते हैं जो फल के रूप में खाई जा सकती है। लेकिन दूसरी तरफ भगवान शिव को सबसे ज़्यादा प्रिय है वो है बेलपत्र। उनमें से वो बहुत ही प्रसन्न होते हैं और मुँह मांगा वरदान प्रदान करते हैं। शिव पुराण में एक प्रसंग आता है कि भगवान शिव पर अर्पित करते हुए तो बेलपत्र तोड़ने के लिए आप एक विशेष मंत्र का जाप कर सकते हैं।
अगर आप जल में कुशा घास डालकर अर्पित करें तो आपकी बीमारी समाप्त हो जाती है, आपके दुख शोक समाप्त हो जाते हैं। अगर गन्ने का रस से अभिषेक करें शिव जी को तो आपको धन की प्राप्ति होती है। शहद से अभिषेक करें तो अखंड सौभाग्य मिलता है, पति का सुख मिलता है। यानी कि इस बार सावन माह में जो सोमवार है, सोमवार के दिन शिवलिंग पर आप ये चीज़ें अर्पित करें तो आपको विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। कच्चे दूध से अगर आप शिवलिंग पर चढ़ा दे कच्चा दूध तो पुत्र सुख का, पुत्र सुख मिलता है, दाम्पत्य सुख मिलता है। शक्कर से अभिषेक करें तो फिर आपकी वाणी अच्छी होती है। सरसों का तेल नहीं है तो सरसों का तेल भी आप कर सकते हैं, और नहीं है तो फिर आप घी से अभिषेक करें। घी से अभिषेक करने से कहते हैं कि समस्त शत्रुओं से मुक्ति मिल जाती है, क्योंकि तांत्रिक क्रियाओं में यानी कि अगर किसी प्रकार कोई बाधाएं हैं, जीवन में किसी प्रकार कोई भी समस्याएं हैं, तो आप शिवलिंग पर थोड़ा सा काला तेल चढ़ा दें तो तंत्र मंत्र की बाधाएं निगेटिविटी दूर होती है। घी से अभिषेक करने से सभी मनोकामनाओं के पूर्ण होती, पूर्ण होती है। तो इस दिन सूर्यास्त से एक घंटे पहले और एक घंटे बाद का जो समय है वो है प्रदोष काल का, उसी समय पूजा कीजिएगा। सुबह सुबह नहा धोकर भी आप भगवान शिव को एक लोटा जल अर्पित करें। भगवान शिव को जल अर्पित करने के बाद ये चीज़ें जरूर चढ़ाएं। अगर आप चाहते हैं कि शत्रु बड़े से बड़ा दुश्मन भी घुटने टेक दें तो भगवान शिव को लौंग इलायची जरूर अर्पित कीजिएगा, भांग धतूरा अर्पित कीजिएगा और अपनी मनोकामना बोलिएगा तो विशेष लाभ होगा। भगवान शिव के शिवलिंग का पूजन करना सावन सोमवार में विशेष फलदायी माना जाता है। भाग्य में वृद्धि होती, भाग्य चमक जाता है, आमदनी के स्रोत बढ़ते हैं, कई गुना आपको धन की प्राप्ति होती है। धन लाभ के नए नए स्रोत आपके सामने बनते हैं। जीवन में यश, मान, सम्मान, धन की प्राप्ति होती है। चारों दिशाओं से आपकी ख्याति बढ़ती है। श्रावण माह में सोमवार के दिन विशेष महत्व रखता है, क्योंकि सोमवार के दिन भगवान भोलेनाथ शिव शंभु को यानी कि समर्पित है। इसलिए इस दिन भगवान शिव को आप जरूर मनाएं, उन्हें खुश करें, उनके प्रति कुछ न कुछ चीज़ें अर्पित करें। अगर श्रावण सोमवार में आप थोड़ा सा जल और उसमें कच्चा दूध मिला लेते हैं, थोड़े से चावल मिश्री डाल के जल अर्पित करते हैं और फिर बेलपत्र अर्पित करते हैं तो बड़ी से बड़ी कठिनाइयों से भी पार कर जाते हैं। जीवन में मन, मान, सम्मान, धन, यश की प्राप्ति होती है और चारों दिशाओं से धन का लाभ होता है। भाग में वृद्धि होती है। बड़े से बड़े शत्रु भी घुटने टेक देते हैं। शत्रु तो क्या, हर प्रकार की यानी विपत्तियां भी दूर हो जाती है। भगवान शिव को श्रावण माह के सोमवार के दिन पूजा करना विशेष फलदायी माना जाता है। इस दिन भोलेनाथ काफ़ी प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं। शीघ्र से शीघ्र अपने भक्तों की कृपा, भक्तों के ऊपर कृपा बरसाते हैं और उन्हें पूर्ण फल देते हैं। जीवन में किसी भी प्रकार की कोई कमी नहीं रखते हैं, हर प्रकार से संकट दूर करते हैं और जल्द वो प्रसन्न होने वाले हैं। इसलिए श्रावण माह के सोमवार के दिन पूजा करें, शिवलिंग पर ये चीज़ें जरूर आप चढ़ाएं। तो दोस्तों कमेंट में लिखेगा हर हर महादेव ओम नमः शिवाय।
वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिएगा। ओम नमः शिवाय।